Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर कर रहा हूँ जो उत्तराखंड के नर्सिंग एंड पैरामेडिकल काउंसलिंग से रिलेटेड है। तो फाइनली जो है सेकेंड राउंड का रिजल्ट ऑन टाइम आज यहाँ पर डिक्लेयर हो गया है। तो लाइक आठ बजे से कुछ मिनट्स पहले ही जो है यहाँ पर वेबसाइट पे आपका रिजल्ट अपलोड कर दिया गया था। तो जिस किसी ने भी सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट किया था, चॉइस फिलिंग की थी, बीएससी नर्सिंग, एमएससी नर्सिंग और एएनएम, जीएनएम और जो बाकी पैरामेडिकल कोर्सेज हैं उन सभी के लिए, तो यहाँ पर आप जो है अपना रिजल्ट अब चेक कर सकते हो। ठीक है, तो रिजल्ट की पीडीएफ जो है वो आपको वेबसाइट पे मिल जाएगी, अदरवाइज कुछ स्टूडेंट्स ने टेलीग्राम ग्रुप में भेज दी है तो मैं भी शेयर कर दूंगा। ठीक है, तो वेबसाइट पे HNBU की वेबसाइट पे जाके फिर नर्सिंग पैरामेडिकल काउंसलिंग वाला जो आपका वो है, आ, क्या बोलते हैं, हेडिंग है, उस पर जब आप क्लिक करोगे तो जो आपका काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन वाला पेज था वहीं पर आपको सारी ब्रॉडशीट मिल जाएंगी राउंड टू की। ठीक है, तो जो जिस भी कोर्स में आपने पार्टिसिपेट किया था उसकी ब्रॉडशीट की पीडीएफ आप जो है डाउनलोड करके और अपना जो आ, क्या बोलते हैं, अपना जो सीरियल नंबर या जो रैंक है उसके अकॉर्डिंग या फिर नाम के अकॉर्डिंग आप जो अपना रिजल्ट चेक कर सकते हो। ठीक है, तो देखो बीएससी नर्सिंग की अगर मैं यहाँ पर बात बताऊं तो मतलब वही चीज़ यहाँ पर निकल के आई है। लाइक आपको मैंने स्टार्टिंग में बोला था जब सेकंड राउंड मतलब फर्स्ट राउंड जब आपका खत्म हुआ था एंड उसके बाद जब मैंने आपको कट ऑफ के बारे में बताया था, मैंने फर्स्ट राउंड के कट ऑफ के बारे में, एंड फिर मैंने ये भी बताया था कि सेकंड राउंड की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकती है। ठीक है, तो लाइक वही चीज़ यहाँ पर देखने को मिली है। मैंने आपसे ये बोला था उस वीडियो में कि सेकंड राउंड में जो है आपको फर्स्ट राउंड के कंपैरिजन में कट ऑफ और नीचे की तरफ जाते हुए दिखाई दे सकती है। ठीक है, मतलब क्या था, देखो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग जैसे मैं आपको दिखाऊं, ठीक है, तो मैं आपको एक ही एग्जांपल यहाँ पर दिखा देता हूँ, उससे आपको समझ आ जाएगा। तो ये फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग थी। ठीक है, अब फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हो, ये रैंक थी 433 और जनरल कैटेगरी थी, ओपन कोटा था, यूआर ओपन में इनको गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज चंपावत मिला था। ठीक है, और ये लास्ट कॉलेज था जो जनरल कैटेगरी में अलॉट हुआ था फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए। क्लियर है, तो आप रैंक देख सकते हो कितनी थी, 433। एंड इसके बाद यहाँ पर ये जो सेकंड राउंड की काउंसलिंग की पीडीएफ आई है, यहाँ पर आप देखोगे आ, ये रैंक है 426, इनका नाम है निशा पवार। ठीक है, और यूआर ओपन से इनको government nursing college Champawat allot हुआ है। ठीक है, ये आप देख सकते हो अलॉटेड कॉलेज जो था वो आपका क्या है, आ, मतलब ये फाइनल है। मतलब क्या है कि ये आप देख सकते हो उसके आगे जो रिमार्क्स लिखा हुआ है वो लिखा है कि प्रीवियस एडमिटेड सीट रिटेन, यानी कि फर्स्ट राउंड में भी इनको चंपावत ही मिला था 426 रैंक पे और सेकंड राउंड में भी इनको यही मिला, मतलब इन्होंने अपग्रेड करवाने की कोशिश की बट इनका अपग्रेड नहीं हो पाया। ठीक है, तो ये है।
और जो 433 रैंक मैंने आपको दिखाई अभी फ़र्स्ट राउंड में जिसको सीट अलॉट हुई थी तो 433 रैंक वाले जो कैंडिडेट हैं जनरल कैटेगरी से, उन्होंने हो सकता है कि सेकंड राउंड में चॉइस फिलिंग नहीं करी होगी, इसलिए फिर उनका नाम यहाँ पर नहीं है। ठीक है? तो 426 रैंक वाली जो कैंडिडेट है उसको चंपावत मिला था, लेकिन फिर भी उसने सेकंड राउंड में ट्राई किया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो प्रीवियस एडमिटेड सीट रिटेन तो अब चंपावत की जो सीट खाली थी वो मिली किसे, वो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है? लाइक इसके लिए आपको कोई भी डाउट हो रहा होगा। तो यहाँ पर भी लिखा है ये रैंक कितनी है आप देख सकते हो 426 है। फिर आप देखोगे यहाँ पर 417 ठीक है, इनको भी चंपावत अलर्ट हुआ है previous seat admitted previous admitted seat retain ठीक है तो मैं ऊपर की तरफ़ ऐसे स्क्रॉल करता हूँ, यहाँ पर भी प्रीवियस एडमिटेड सीट रिटेन ठीक है एंड मैं आपको दिखाता हूँ फिर चंपावत मिला कैसे है, ठीक है ना तो यहाँ पर भी वही सेम चीज़ है। हाँ आप यहाँ पर ये देख सकते हो, ये जिनकी रैंक है 330 नाम है इनका दीपांशी मंडल, ठीक है? एंड you are open से इनको देख सकते हो, इनको जो कॉलेज अलॉट हुआ है वो है गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज चंपावत, ठीक है? इनको अलॉट हुआ है मतलब क्या था कि फ़र्स्ट राउंड में आ, देखो हो सकता है कि इन, इन्होंने पार्टिसिपेट करा होगा, ठीक है? इनके साथ दो केसेस हो सकते हैं कि या तो इन्होंने फ़र्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट किया होगा ऑब्वियसली बात है कि किया ही होगा। और फ़र्स्ट राउंड में जो वो चंपावत वाला केस हुआ था लाइक कि चंपावत का जो कॉलेज था वो उसमें लिस्ट में नहीं आया था, उससे पहले इन्होंने चॉइसेस वगैरह लॉक करके सबमिट कर दी होंगी, इस वजह से जो इन्हें चंपावत अलॉट नहीं हुआ। लेकिन सेकंड राउंड में जब इन्होंने आठों के आठ कॉलेज भर दिए तो इनको जो है इतनी रैंक पे चंपावत वाला कॉलेज अलॉट हो गया। कितने पे हुआ? थ्री थर्टी पे। ठीक है? और एग्ज़ाम्पल दिखाता हूँ मैं आपको। ये आप देख सकते हो थ्री ट्वेंटी एट इनका नाम है सपना राठौड़। और हो सकता है इनसे भी वही सेम गलती हुई होगी। फ़र्स्ट राउंड में इनको चंपावत सेलेक्ट करने को नहीं मिला था। और सेकेंड राउंड में जब इन्होंने चंपावत सेलेक्ट करा तो इनको जो है यहाँ पर चंपावत वाला कॉलेज अलॉट हो गया। ठीक है? अब चंपावत यहाँ पर फ़र्स्ट नंबर पे कुछ बच्चों ने करा, उन्होंने सोचा कि फ़र्स्ट नंबर पे कर देंगे तो मिल जाएगा, बट ऐसा ज़रूरी नहीं था। ठीक है? आप लास्ट पे भी करते तब भी आपको मिलता। अभी मैं और एग्जांपल दिखाता हूँ आपको, और भी शायद इसमें है। ठीक है? अब ये देख सकते हो, ये थ्री हंड्रेड टेन रैंक है, इनका नाम नाम है लता पपनई, ठीक है? और इन, इन्होंने क्या है, इनका जो कॉलेज है वो अपग्रेड हुआ है, मतलब इनको चंपावत वाला कॉलेज मिला है। पहले जो इनको कॉलेज मिला था वो मिला था गोपेश्वर वाला, ठीक है, चमोली में। लेकिन अब आप देख सकते हो यहाँ पर इसके आगे जो रिमार्क्स लिखा है वो लिखा है प्रीवियस एडमिटेड कॉलेज या सीट अपग्रेडेड। तो एक तो देखो यहाँ पर अपग्रेडेशन में चली गई, दो अभी मैंने सीटें दिखाई जनरल कैटेगरी की जो चंपावत की थी वो अभी फ्रेश अलॉट हुई है, ठीक है।
और देख लेते हैं किसको यहाँ पर अलॉट हुई है या अपग्रेड हुई है। ठीक है, यहाँ पर भी देखो अपग्रेड हुई है। रैंक है इनकी 242, गुंजन धोनी इनका नाम है, ठीक है। यूआर ओपन से इनको जो अभी कॉलेज मिला है वो चंपावत मिला है, पिछला जो कॉलेज था वो पिथौरागढ़ का था, ठीक है। अब मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि पिथौरागढ़ इन्होंने क्यों छोड़ा, हो सकता है डिस्टेंस वगैरह का कुछ इशू रहा हो, ठीक है, बिकॉज पिथौरागढ़ हो सकता है इनके घर से दूर हो, तो इसलिए इन्होंने पिथौरागढ़ छोड़ के फिर अब चंपावत जो है वो सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। तो अब देखो बेसिकली हुआ क्या ना यहाँ पे, जब इन्होंने चंपावत सेलेक्ट करा और इनका मान लो चंपावत अपग्रेड हो गया, तो पिथौरागढ़ की सीट इनके हाथ से अब चली गई है, ठीक है। तो पिथौरागढ़ की सीट जब इनके हाथ से चली गई तो पिथौरागढ़ की सीट जो है इसी टाइम पर, सेम टाइम पे जब इनको चंपावत अभी अलॉट हुआ है, सेम टाइम पे पिथौरागढ़ वाली जो सीट है वो किसी और को चली गई होगी, ठीक है। बिकॉज क्या होता है कि जिसके पास सीट रहती है और वो आगे अपग्रेड करने के लिए पार्टिसिपेट करता है तो उसकी सीट जो है वो फ्लोटिंग सीट बन जाती है। फ्लोटिंग सीट का सेंस होता है मतलब कि आपकी जो सीट है वो किसी और के लिए भी अवेलेबल रहेगी, अगर जैसे ही आपकी अपग्रेड होगी तो वैसे ही किसी और को आपकी वाली सीट मिल जाएगी, ठीक है। और, और एग्जाम्पल देख लेते हैं यहाँ पर, चंपावत वाला और क्या क्या सीन रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो ठीक है, तो यहाँ पर भी अपग्रेडेशन ही हुआ है और इसके ऊपर तो शायद और कोई कैंडिडेट है नहीं मेरे हिसाब से। टू फोर्टी टू हमने देख लिया था, ठीक है, ठीक है, और कोई नहीं है। तो इसका मतलब देखो क्या है ना कि यहाँ पर कितने हमें कैंडिडेट देखे, आई थिंक आई थिंक चार कैंडिडेट देखे शायद, ठीक है। तो जिसमें से दो को यहाँ पर फ्रेश अलॉट हुई है जनरल कैटेगरी से और दो का यहाँ पर अपग्रेडेशन हुआ है, क्लियर है। तो अब ये भी हो सकता है कि चंपावत की सीट पहले से अगर किसी के पास होगी, क्या पता उसका भी अपग्रेड हो गया हो, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें हैं, लाइक ये बहुत इतना हम डेप्थ में जाएंगे नहीं बिकॉज ये सारी चीज़ें समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। तो मैं आपको यहाँ पर बस इसका कंक्लूजन बता देता हूँ कि अभी जो कट ऑफ गई है, ठीक है, वो मतलब ये गई है, आ, मतलब 433 जो अभी प्रीवियस राउंड में गई थी उससे बहुत नीचे गई है। यानी कि अभी जो आपको फाइनल सीट यहाँ पर मिली है ना, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जो अभी फ्रेश सीट मिली है चंपावत में जनरल कैटेगरी से, वो भी आप देख लो एक बार। आ, ठीक है, ये भी previous seat, previous admitted seat return, ये सब प्रीवियस वाले हैं। और ठीक है, तो सबकी तो मतलब वही हुई है। और मतलब ये है कि जनरली जो सबकी सीट हुई है यहाँ पर वो या तो अपग्रेड हुई है, ठीक है, या फिर जो है उनको फ्रेश सीट अलॉट हुई है। तो फ्रेश वाली सीट मैं आपको बता देता हूँ कितनी रैंक तक अलॉट हुई है चंपावत की, मतलब वो लास्ट है क्योंकि चंपावत वाला कॉलेज जो है वो सबसे लास्ट में आ, सबको मिला है, मतलब लास्ट चॉइस रहती है सबकी, तो कट ऑफ उतनी रैंक पर गई है। ठीक है, तो आप ये देख सकते हो 330 रैंक गई है यहाँ पर। 330 रैंक पे दीपांशी मंडल को जो है जनरल ओपन से, यूआर ओपन से जो है गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज चंपावत यहाँ पर अलॉट हुआ है। ठीक है, तो कहने का मतलब यही है कि 330 रैंक पे जो है यहाँ पर फ्रेश सीट अलॉट हुई है। बाकी अपग्रेडेशन वालों का तो हम इंक्लूड नहीं करेंगे इसमें, because upgradation वालों का तो ये कि उनको पिछले राउंड में भी सीट मिल गई थी, तो वो तो आके फिर इन्होंने ज़बरदस्ती पार्टिसिपेट किया। ठीक है, तो अब ये भी होगा कि आ, मतलब ये भी ऐसा भी हुआ है क्योंकि अगर उनको चंपावत कॉलेज अलॉट हुआ है तो उनकी जो सीट हुई होगी वो at the same time vacant हो जाते हैं एंड उसके बाद वो किसी और को अलॉट हो जाती है। ठीक है, तो 330 रैंक तक जो है यहाँ पर सेकंड राउंड की कट ऑफ गई है, जनरल की बता रहा हूँ। बाकी इसी तरीके से जैसे ऊपर मैंने पीडीएफ में सर्च करा you are open government nursing, इस तरीके से आप भी पीडीएफ में सर्च करके दूसरी कैटेगरीज की कट ऑफ देख सकते हो। बाकी देखूँगा अगर मैं अलग से वीडियो अगर मेरे को बनानी होगी तो मैं बना दूँगा इसके ऊपर कि लाइक अलग अलग कैटेगरीज में कितनी जो है यहाँ पर कट ऑफ गई है। ठीक है, तो ये चीज़ मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में एक बार बोली थी जब मैं आपको बताया था सेकंड राउंड की काउंसलिंग की कट ऑफ कितनी जाएगी, तो मैंने आपको बोला था कि 433 जा रही है इसमें, लेकिन हो सकता है कि सेकंड राउंड में इससे नीचे जाए, और वही सेम चीज़ यहाँ पर हुई है। 330 रैंक पर जो है अभी कट ऑफ गई है सेकंड राउंड की जनरल कैटेगरी में। ठीक है, अब वो हुआ इसीलिए कि देखो 433 जो कट ऑफ गई थी ना, है ना, तो उसमें क्या था, काफी सारे कैंडिडेट ऐसे थे जिन्होंने चंपावत को सिलेक्ट नहीं करा था एंड इस वजह से उनको चंपावत अलॉट नहीं हुआ। लेकिन सेकंड राउंड की काउंसलिंग में चंपावत का ऑप्शन उनके पास आ गया जिनको लास्ट राउंड में सीट नहीं मिल पाई थी, तो इस वजह से सेकंड राउंड में फिर उनको चंपावत जो अलॉट हो चुका है। ठीक है, बट ये एक्चुअली में देखो गलत ही था, बट अगर पता है मतलब ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पर रह गए होंगे जिनको सीट नहीं मिली होगी और उनको मिल भी सकती थी। मतलब कि जैसे मैंने बोला कि 433 जनरल कैटेगरी में सीट मिली लास्ट चंपावत फर्स्ट राउंड में, ठीक है, फर्स्ट राउंड में 433 वाले कैंडिडेट को जो है सीट मिली थी। लेकिन अगर चंपावत सबके लिए अवेलेबल होता, अगर ऐसा उसमें कुछ एरर नहीं आता जैसा एरर आया था कि 7 ऑप्शंस रहे थे उसमें, ठीक है, आउट ऑफ 8, और फिर उसने मतलब जो भी कैंडिडेट है 433 पे, तो या तो उसने क्या करा होगा, करेक्शन करवाया होगा अपने उसमें, या फिर उनके उन्होंने क्या करा होगा, रजिस्ट्रेशन अपना बाद में किया होगा।
ठीक है, जिस वजह से 433 को जनरल कैटेगरी में जो है कॉलेज अलॉट हो गया, अदरवाइज वो सीट 433 पे नहीं मिलती। ठीक है, वो जो सीट है 433 पे चंपावत में नहीं मिलती, वो एक एरर की वजह से मिली है, बस आप ये चीज समझ लो। ठीक है, अदरवाइज ये जो कट ऑफ गई है ना 330, तो इसी के आसपास जानी थी, मतलब इससे थोड़ी और ऊपर जाती, मतलब लगभग लगभग 350 तक चली जाती ज्यादा से ज्यादा जनरल कैटेगरी में, तो बस इतनी ही कट ऑफ यहाँ पर जानी थी। ठीक है, तो यही चीज़ है, मतलब यूनिवर्सिटी की गलती तो है ही, लेकिन अब अब कोई कुछ करता नहीं अपने स्टैंड से, तो अपना स्टैंड लेना चाहिए सभी को। ठीक है, बट ये है तो मतलब कि जो भी ऐसे कैंडिडेट होंगे, मान लो 433 से नीचे वाले भी जो होंगे जिनको सीट नहीं अलॉट हुई, तो भाई उनको अलॉट हो जाती। लेकिन क्या था, मैं जैसे आपको यहाँ पर एक एग्जांपल समझा ही देता हूँ। <clears throat> ठीक है, तो ये देखो 433 पे इनको सीट मिली है, किसमें, चंपावत में मिली है। ठीक है, अभी कोई ऐसा कैंडिडेट देख लेते हैं जिसने चंपावत भी सिलेक्ट करा होगा you are open से। ठीक है, तो यहाँ पर पिथौरागढ़ क्या है, न्यू टिहरी क्या है, गोपेश्वर। ठीक है, हाँ ठीक है, मैं ये वाला एग्जांपल बता देता हूँ। मान लो ये आपको दिख रहा है 428 पे ये जो कैंडिडेट है जिनका नाम है अंजलि नेगी। ठीक है, इन्होंने देखो क्या करा था, फर्स्ट राउंड में सेवन कॉलेजेस फिल करे थे। अब एट्थ वाला वो चंपावत ही यहाँ से गायब है, अदरवाइज इन्होंने चंपावत भी फिल किया होता। ठीक है, अब अगर इन्होंने चंपावत मान लो उस टाइम पे फिल किया होता, ठीक है, अब उस टाइम पे तो उनके पास ऑप्शन नहीं था चंपावत फिल करने का, लेकिन अगर क्या होता, जैसे 433 पे जिसको सीट मिल गई है, ठीक है, 433 पे उसको सीट इसलिए मिली because उसने चंपावत ऐड कर लिया था लास्ट टाइम तक, या रजिस्ट्रेशन जो है वो लास्ट में किया होगा। लेकिन यहाँ पर जब सेकंड राउंड की बात आती तो सेकंड राउंड में क्या होता, अगर मान लो सबके साथ सेम चीज हुई होती ये वाली, या तो सभी के साथ सात सेवन ऑप्शंस आए होते, तो 433 को जैसे लास्ट राउंड में सीट मिल गई, 428 वाले को नहीं मिली क्योंकि उसके पास चंपावत का ऑप्शन नहीं था। और सेकंड राउंड में भी, सेकंड राउंड में तो देखो वैसे ही नहीं मिलनी थी क्योंकि गिनी चुनी तो सीटें बची थी, एंड उसके बाद 428 रैंक तक तो कोई पहुंच ही नहीं पाएगा क्योंकि उससे ऊपर वाली रैंक के भी कैंडिडेट्स बैठे हैं जो 370, 320, 330 वाले थे। ठीक है, तो उन्होंने जब चॉइस फिलिंग करी तो उनको सीट मिल गई, तो 428 वाला और जो उससे नीचे और भी जो कैंडिडेट्स थे उन सबकी सीट चली गई। ठीक है, तो कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिली है, मतलब कुछ ऐसे डिजर्विंग कैंडिडेट्स थे जिनको सीट अलॉट होनी थी, बट उनकी जगह क्या हुआ, जो ऊपर हायर रैंक पर कैंडिडेट्स थे उनको सीट यहाँ पर अलॉट हो गई। ये सभी कैटेगरीज में हुआ होगा। ठीक है, तो ये चीज़ है। अब ये है कि अब कुछ कैंडिडेट्स पूछ रहे थे कि भाई यहाँ पर जो है मॉपअप राउंड होगा नहीं होगा, तो मेरे हिसाब से नर्सिंग की तो यहाँ पर सीट्स सारी बुक हो चुके हैं, मेरे को नहीं लगता कि नर्सिंग में अब इतनी सीट बचेंगे कि मॉपअप राउंड करवाया जाएगा। बाकी का मैंने देखा नहीं है, बीएससी पैरामेडिकल और एएनएम जीएनएम का वो सब मैंने चेक करा नहीं।
ठीक है? लेकिन बीएससी नर्सिंग के लिए आप मानकर यही चलो मतलब मेरे को 90 परसेंट चांस यही लग रहे हैं कि मॉपअप राउंड मेरे हिसाब से तो नहीं होगा। और हो भी सकता है क्योंकि देखो जब ये अदर कोर्स के लिए करवाएँगे और मान लो मॉपअप राउंड के लिए यहाँ पर दो चार सीटें भी बच जाती हैं, ठीक है? मैक्सिमम अगर बचेंगी भी तो मेरे को यही लगता है दो चार सीटें ज़्यादा से ज़्यादा बचेंगी, उससे ज़्यादा की उम्मीद नहीं है। तो अब जिसको सीट अलॉट अलॉट हो गई है यहाँ पर, अच्छी बात है। जिसको प्राइवेट से करना है वो मॉपअप राउंड में एक बार ट्राई कर लेगा, उसको प्राइवेट मिल ही जाएगा, ठीक है। और जिसको गवर्नमेंट ही चाहिए तो मेरे हिसाब से अब उसको अगले साल की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको सेकंड राउंड में नहीं मिली तो थर्ड राउंड में तो बहुत ही मतलब ना के बराबर चांसेस हैं। अगर थर्ड राउंड बीएससी नर्सिंग वालों के लिए होता भी है तो ना के बराबर चांसेस हैं, ठीक है। तो अब देख लेना जैसा भी सही लगता है, बट अब ये है कि ये चीज़ यहाँ पर अब खत्म हो गई है। तो बाकी आगे फ्यूचर में जो भी चीज़ें होंगी वो मैं आपको बता दूंगा। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना। Okay, so thank you and have a nice day.